हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इंडिया के one of the best company के बारे में, जो वेल्थ क्रिएट करने के अंदर बहुत ही सुपर और आउटस्टैंडिंग लेवल की कंपनी है। और काफ़ी निवेशक के वेरियस टाइप के क्वेश्चन थे। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं दो क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए, सबसे बड़ी बात मैं आज आपको बताने वाला हूं dixon technology के अंदर की, जो हर किसी इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। मैं कोई गवर्नमेंट के जो अनाउंसमेंट है वो पीएलआई स्कीम के बारे में नहीं बता रहा हूं, मैं ऐसे कुछ इंटरनेशनल लेवल के डिसीजन बता रहा हूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, जिससे dixon technology की जो यहाँ पर स्ट्रेंथ बढ़ रही है और dixon technology के लिए मार्केट में बहुत बड़े अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रहे हैं। आपको अंदाज़ा नहीं है, बहुत से यहाँ पर इस कंपनी के अंदर के अपडेट्स आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और ये जो तेज़ी स्टॉक में हमें पिछले कुछ समय से बड़े जो करेक्शन के बाद में तेज़ी देखने को मिली है, उसके भी यहाँ पर बहुत से रीजंस हैं, मैं आपको वो भी बताता हूँ, आप पूरे पॉइंट्स को देख लेना। एंड यहाँ पर मैं दूसरा एक जो पॉइंट डिस्कस करने वाला हूँ वो है, देखिए बहुत से निवेशक का क्वेश्चन था कि सर ये dixon technology का share फिर से हमें बीस हज़ार का लेवल दिखाने की स्ट्रेंथ रखता है क्या? तो दोस्तों इसमें कोई डाउट नहीं है। देखिए मार्केट कब यहाँ पर कैसे परफॉर्म करेगा ये किसी को अंदाज़ा नहीं है। इंडिया अभी ग्रोथेबल स्टेज में है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और अभी जैसे आप इंडिया के बाहर के कंपनीज के नाम सुनते हैं, एप्पल, गूगल, ऐसे जो नाम सुन रहे हैं ना, जो यहाँ पर एप्पल मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में बहुत नाम यहाँ पर उसने कमाया, तो दोस्तों वैसे ही आने वाले समय में हमें डिक्सन कंपनी देखने को मिल सकती है। क्यों? क्योंकि उसका जो यहाँ पर एक्सपांशन डेवलपमेंट के ऊपर जो काम चल रहा है वो काफ़ी तेज़ी से है। ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि बीस हज़ार ही जाएगा, उसके करीब जाएगा, उससे ज़्यादा भी जा सकता है। अभी इंडिया का मार्केट ग्रोथेबल है। देखिए समय तो लगेगा, इसमें कोई शक नहीं है, बट कंपनी आउटपुट बहुत ही भयंकर कमा कर देने की एबिलिटी रखती है। चलिए मैं आपको डिटेल्स बताने वाला हूं, उसको देख लीजिए, उसके बाद में आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि क्या-क्या कंपनी में हो रहा है। और आपको भी यहाँ पर ये जो बीस हज़ार के लेवल से वो अचीव करने की एबिलिटी है या नहीं वो पता चलेगा ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, किसी ने शेयर्स खरीदे होंगे वो भी देख लेना, कोई खरीदना चाहता है वो भी अंडरस्टैंडिंग कर लेना, जिससे आपके डिसीजन लेने की जो पावर है वो अच्छे से बढ़ सके। मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज दोस्तों आपके माइंड में यहाँ पर हो तो।
यहाँ पर मैं लेटेस्ट अपडेट्स के जो न्यूज़ है वो तो बताने वाला हूँ, बट एक इम्पॉर्टेंट जो न्यूज़ पिछले महीने में आई थी, देखिए दोस्तों, जो पीएलआई स्कीम वगैरह है ये तो गवर्नमेंट दे रही है, इसमें कोई डाउट नहीं, हम सभी को पता है। बट जो डिसीजन है उनके वो कितने फेवर में वो भी आपको समझना पड़ेंगे। ये तीन सॉरी यहाँ पर पाँच अगस्त की न्यूज़ है 2023 अभी की। dixon technology के अंदर हमें चार से पाँच परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। उसके पीछे सबसे बड़ा अनाउंसमेंट है देखिए इंडियन गवर्नमेंट का, वो है government restrict import of laptop, tablet and PC. अभी आपको पता नहीं तो मैं बता देता हूं कि लैपटॉप, टैबलेट, पीसी बनाने वाली कंपनी dixon technology है। बहुत से कंपनियों के लिए कंपनी बनाकर मैन्युफैक्चरिंग कर कर उनको सप्लाई करती है। अभी सबसे बड़ी बात क्या है इस न्यूज़ में आपको पता ही नहीं है। गवर्नमेंट ने क्या रिस्ट्रिक्ट किया है, इंपोर्ट करना, एक्सपोर्ट करना नहीं। यानी क्या होगा, बाहर के देश के जो यहाँ पर कंपनीज है, चाहे यहाँ पर हम डेल कंपनी देख लेते हैं, यहाँ पर एप्पल कंपनी है, वो क्या है, कंपनीज बनाते हैं, बेचते हैं। तो वो जो कंपनीज को इंडिया में बेचना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, इंडियन कंपनी को देना पड़ेगा कॉन्ट्रैक्ट, और इंडियन कंपनी बना देगी और वो बेचेगी इंडिया के अंदर। इंपोर्ट करने पर यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन है, बट इंपोर्ट तो यहाँ पर करने नहीं वाले, तो इंडिया के अंदर ही बनाकर बेचेंगे तो फ़ायदा ही फ़ायदा है ना। और इंडिया में बनाएगा कौन, तो dixon technology. इसलिए रीजंस को थोड़ा अच्छे से समझना पड़ेगा, फिर आपको उसके इम्पैक्ट समझ में आ जाएंगे। तो चलिए मैं आपको अभी बहुत से अपडेट्स डिक्सन के अंदर के सभी बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, देखिए शाओमी जो कंपनी है मोबाइल बनाने वाली, ये जो न्यूज़ है अभी की है, देखिए पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस की न्यूज़ है। इस न्यूज़ को मैंने यहाँ पर ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट क्यों दिया, तो इस न्यूज़ में काफ़ी राज है। अभी यहाँ पर गवर्नमेंट का डिसीजन है देखिए इंडिया के अंदर के, कि जो भी कंपनीज यहाँ पर इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट लगाएंगे, अभी शाओमी क्या कर रहे हैं, अभी हमने इंपोर्ट के ऊपर बहुत से अलग-अलग रिस्ट्रिक्शन लगाए ना, तो उसको यहाँ पर वो सेटल करने के लिए क्या कर रहे हैं, वही आकर इंडिया में क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग का सप्लाई करने का प्लांट लगाने की तैयारी कर रहे हैं लोकल में। बट आपको पता ही नहीं है कि इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, पुश किया लोकल को। अभी यहाँ पर वो प्लांट प्लान तो कर रहे हैं सॉरी, बट इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो इंडियन के यहाँ पर जो भी कंपनीज है इंडिया के, उनको यहाँ पर बेनिफिट देने की कोशिश की। ये जो यहाँ पर कंपनीज है इंडिया के अंदर के, उनके साथ में इनको यहाँ पर पार्टनरशिप करना पड़ेगी। ये बहुत बड़ी बात यहाँ पर कही गई है। आप देख सकते हो Xiaomi supply Dixon Technology India is set to open massive new factory on the outskirts of New Delhi as India push Chinese tech firm to use local assembly partners. ये वर्ड को थोड़ा अच्छे से समझना, बाकी न्यूज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी, बट ये देख लीजिए लोकल असेंबली पार्टनर्स जो है उनके साथ में मिलकर काम करना पड़ेगा। ये एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहता था। और दूसरा देखिए, ये जो डिक्सन टेक्नोलॉजी है इसके अपडेट्स देख लेना क्या है। Dixon technology deals with US China hardware जो है बनाने वाले जो भी यहाँ पर या बेचने वाले कंपनीज हैं, वो लैपटॉप से जुड़े हुए मैन्युफैक्चरिंग करने वाले जो पार्ट्स होते हैं उनके साथ ये पार्टनरशिप करने के प्लान कर रही है। अभी ये पूरा क्लियरली बात सामने आई नहीं है, बट ये अंदर से अपडेट्स आए हैं। और ये जो चीज़ें हैं मैं telecom dot com economic time उनके तरफ से बता रहा हूँ, ये अपडेट्स आए वाले। और ये भी कोई पुराने अपडेट नहीं है, ये 15 सितंबर 2023। तो ये आप पढ़ सकते हैं, पूरे आर्टिकल में आपको वही चीज़ें देखने को मिलेगी। और गवर्नमेंट की जो यहाँ पर स्कीम है देखिए, product link incentive PLI scheme जिसे कहते हैं, उसका फ़ायदा भी इनको मिल रहा है बोलकर ये जितना हो सके उतना आगे बढ़ने के लिए तैयार है। और ये जो हार्डवेयर से रिलेटेड ये प्लान क्या कर रहे हैं देखिए, the company plan to invest around 250 crore over the next 2 to 3 years in the building a new production facility location. यहाँ पर देखिए लोकल लोकेशंस जो अलग-अलग है वहाँ पर तो बनाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये जो अभी यहाँ पर हमने 2-4 न्यूज़ को कवर किया वो आपको सिर्फ न्यूज़ बोलकर देखने नहीं चाहिए, कंपनी के ऊपर कितना इम्पैक्ट पड़ेगा उसको देखना चाहिए। और एचपी, लावा, ये सभी ऐसे शानदार क्लाइंट्स यहाँ पर बनाने की कोशिश में है। और भी बहुत से आर्टिकल्स में बहुत बढ़िया डिटेल्स आते हैं, आप ज़रूर पढ़ा कीजिए जिससे आपको पता चले डिक्सन के अंदर क्या और आपको जो आने वाले ग्रोथ के बारे में पता चल जाएगा। अभी शेयर चल रहा है 570 रुपये पर एक शेयर में। जो आप यहाँ पर निवेश किए हो, आपके पास एक रह सकता है, दो रह सकता है, अभी जिनके कैपेसिटी जैसी वैसा निवेश कर सकते हैं जो भी यहाँ पर ऑलरेडी कर कर बैठे हैं। छः महीने में जो डिक्सन टेक्नोलॉजी ने रिटर्न कमा कर दिया वो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना आउटस्टैंडिंग लेवल का है। स्टॉक करेक्ट हुआ था, कहाँ पर आ चुका था? अट्ठाईस सौ रुपये पर, आपके आगे ही है। और मैंने अट्ठाईस सौ रुपये के लेवल पर भी आपको डिस्कस कर कर बताया था कि इसके अंदर दम तो ज़रूर है कम बैक कर कर दिखाने का, क्योंकि डिसीजन कंपनी के पार्टनरशिप, जॉइंट वेंचर, एक्सपेंशन के लिए बहुत से एक्टिविटीज़ दिखाई दे रहे थे और 80% का रिटर्न कमा कर दिया। 80% कोई छोटी बात नहीं है। जितना जितना ज़्यादा कैपिटल सॉरी उतना ही बड़ा यहाँ पर आउटपुट रहता है। तो I hope आप समझ रहे क्या क्या फ़ायदे डिक्सन टेक्नोलॉजी के अंदर निवेशक को मिल रहे हैं और आने वाले समय में भी इस कंपनी के अंदर कितना ब्राइट फ्यूचर है वो भी आप यहाँ से डिटेल्स देखकर समझ सकते हो। और एक सबसे इंटरेस्टिंग बात जो आपको ये सपोर्ट करेगी कि कंपनी में ग्रोथ है बोलकर, अगर आप डीआईएस की शेयर होल्डिंग देखेंगे, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है ये, अठारह परसेंट से फिर तेईस और तेईस से अभी आ गए चौबीस पर। अभी आप देख लीजिए ये जो शेयर होल्डिंग है वो लगातार डीआईएस की बढ़ रही है और डीआईएस के साथ में एफआईएस भी आप देख सकते हैं ट्वेल्व परसेंट से डायरेक्ट वो फिफ्टीन परसेंट यानी कि पंद्रह परसेंट पर आ गए। तो इतना बड़ा कमाल क्यों और क्यों निवेश हो रहा है? क्योंकि कंपनी की एबिलिटी पर यहाँ पर सभी को भरोसा है और डिक्सन के पास यहाँ पर कोई कर्जे का भी बर्डन नहीं है उतना, ना दोस्तों यहाँ पर बिजनेस का भी। अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो डिक्सन टेक्नोलॉजी इंडिया की लीडिंग और लार्जेस्ट यहाँ पर design focus and solution provider है कंपनी। अलग अलग यहाँ पर होम के जो अप्लायंसेस है उसके अंदर मोबाइल, लाइट, लाइटिंग से जुड़े हुए पूरे यहाँ पर फ़ोन वगैरह, स्मार्टफोन सभी ये कंपनी बनाकर बेचती है। आप यहाँ पर पढ़ सकते हो इनके बिजनेसेस के बारे में। बहुत अच्छा बिजनेस है, सॉल्यूशन बहुत अच्छे प्रोवाइड करते हैं। Largest LED TV manufacturer in India है ये कंपनी। इसके पास मार्केट शेयर बहुत अच्छा है और साथ ही बिजनेस मॉडल का तो यहाँ पर मैं आपको बार-बार बताते रह रहा हूँ कि क्या-क्या है। और इनके बिजनेस के जो सोर्स है उसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रेवेन्यू का सबसे बड़ा सोर्स अब तक जो था कंपनी का कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट था, लाइट प्रोडक्ट से बारह परसेंट या होम अप्लायंसेस से सात, मोबाइल और जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज जो प्रोवाइड करते हैं उससे ट्वेंटी नाइन परसेंट रेवेन्यू आता है और सिक्योरिटी सिस्टम से आता है फोर परसेंट। और आप यहाँ पर इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी देखेंगे तो अठारह मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है डिक्सन के। कैपेसिटी जो है वो अपनी बढ़ाने के लिए कैपेसिटी एक्सपांशन कर रहे हैं वो लगातार, मैंने जैसे बताया। और ये कैपेक्स भी आप देख सकते हैं दो हज़ार बाईस अभी के ही ईयर्स में उन्होंने 417 करोड़ का लाया और भी यहाँ पर वो लगातार एक्सपांशन कर रहे हैं, 320 करोड़ भी लेकर आ गए और बहुत से जॉइंट वेंचर वगैरह भी यहाँ पर किए हैं, आप पढ़ सकते हैं। ये अभी के जॉइंट वेंचर है 2022 के, अभी आने वाले समय में 23 के भी देखने को मिलेंगे। पार्टनरशिप भी बहुत से कंपनियों के साथ किए हैं और पीएलआई स्कीम का भी इनको बहुत अच्छा गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट है। देखिए यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, अप्रूवल मिला है, पैसे भी इनको आते हैं पीएलआई स्कीम के। पीएलआई स्कीम का जैसा आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वैसा पैसा आपके पास आते रहता है। आई होप दोस्तों आप समझ गए, एक भी पॉइंट मैंने यहाँ पर आपके लिए मिस नहीं किया, सभी चीज़ें बताई, हो सके उतना जैसी डिटेल्स मेरे सामने यहाँ पर थी वो। आई होप आप डिसीजन ले पाएंगे। Thank you so much. कुछ क्वेश्चन क्वेरी छोटा मोटा पॉइंट भी आपके माइंड में हो तो कमेंट में मुझे बता सकते हो। Thank you.